है गाइस वेलकम तो 5 मिनिट स्टोक एनालिसिस वीडियो जहांपर हम 5 मिनिट के अंदर किसी भी स्टोक का एनालिसिस करते हैं यह देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है एंड उस ट्रेड के पीछे का लोजिक का है एंड सबसे इंपोर्टेंट बात हमको इंडिकेटर यूज नहीं करते हैं सिप्राइस एक्षन को यूज करके पूरा एनालिसिस करते हैं उस ट्रेड को एक्जेक्यूट करते हैं सो अब यार बिना टाम वेस्ट के वीडियो को करते हमें स्टार्ट सो हम आचुके टाटा कम्यूनिकेशन के डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के उपर आज हमको काफी अची तेजी समय देखने को मिल रही है तो क्या इमीजेटली हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए क्या होगा क्या स्टॉप लॉस्ट क्या टार्गेट होगा सब कुछ हम डीटेल में जानने वाला है तो वीडियो को एंड तक जवर दिखेंगा बहुत साही लर्निंग आपको मिलेगी यहाँ पर अगर झिपनी चीज देखोगे तो देख सकते होगे काफी टाइम से श्यांदार तेजी हमको नीचे से होती हुए नजराई यह नि 2020 में आप देखोगा काफी अच्छा मल्ते बिगर बनाएं काफी अची तजी हमको इसमें देखने को मिली है एंड फाइनली जहां पर एक top high लगाने के बाद उसके बाद को काफी ची सेली हमको देखने को मिली और फिला हमको upside retracement होता हुआ नजर आ रहा है पिछले चार वीक से देखो गया तो continuously तीन वीक तक price एक ही range के आसपास hold कर रही थी एक strong resistance level के आसपास hold कर रही थी एंड फाइनली आज हमको एक काफी अची तेजी इसमें देखने को मिल रही जहां पर नीचे में volume देखो को almost volume इंक्रीज हो रहा है and price भी upside move करती जारी तो यहां पर काफी अचा है breakout हमको देखने को मिला तो short term में हमारा काफी शानदार एक चोटा सा swing trade बन सकता है long term के लिए हम बाद में देखेंगा फिलाल हम short term की बात करेंगा तो फिलाल एक थोड़ा सा important चीज समझने के recent का जो इसका trend है वो थोड़ा सा हमको downside देखने को मिला रही जैसे मैंने पहले भी इस पर में video upload कर चुका आपने नहीं देखा पुराना video ज अगर हमको retracement देखने को मिला है तो अगर इसमें अगर कहीं पर भी selling pressure आता है तो definitely आपको इसको ignore करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा इसका major trend है वो थोड़ा सा bearish trend हमको यहां पर particular इस पॉइंट से देखने को मिला रही तो हो सकता है यहां से definitely यह downtrend में थोड़ा सा देख देख लेता है इसका एक important जो support level ता वो जो break हुआ था एंड उसी के उपर price again आ चुकी है तो मैं एक बार mark कर देता हूं अगर मैं price wise बात करूं तो यहां पर देख सकते हो एक round level number है 1200 का round level number है तो यहां पर देख सकते हो 1200 एक strong support and resistance की तरह काम कर रहा है पहले एक बास resistance था फिर इस particular इस level के आसपास breakout हुआ था यहां पर support बना फिर काफी तेजी हुई again price ने 1200 का level hit किया एंड उसके बाद again हमको तेजी देखने को मिली शानता तेजी हुई and यहां पर particular इस point के आसपास देख सकते हो 1200 का level price ने break किया break करने के बाद काफी time तक price ने यहां पर hold किया है तो important चीज़े क्या है देखो यहां पर simple सी आप देखो कि particular अपर level से काफी अची selling pressure हमको देखने को मिल रहा था काफी अची selling already हो चुकी है and उसके बाद देखो कि price particular 200 के level को almost कितनी बाद टेस्ट कर चुकी देख सकते हो 5-6 बार price ने recently तीन विक के अंदर काफी अचा test किया है 1200 क और finally आज आप देखोगे तो finally एक breakout हमको देखने को मिला है तो short term में हमारा काफी एचा swing trade बनने वाला है यहां पर यहां पर particular इस level के असपर एक triangle pattern हमको देखने को मिला है जहां पर higher ही हमको बनता हो और नजरा है तो मैं वो छोटे time frame पर दिखाऊंगा तो आपको अच्छे स लगाना है और आप समझ जाओ देखो यहां पर क्या हो एक selling pressure था 1200 के level को पहली बार हीट किया selling pressure आया काफी तेज उसके बाद दो बार यहां पर हीट करने की कोशिश की फिर से selling pressure आया लेकिन प्रिवेस जो selling pressure था उससे कम था फिर अगें प्राइज हीट किया फिर से selling pressure लेकि को एक triangle pattern यहां पर बनता हूँ नजर आया जिसका upside upside एक breakout हुआ है राइट ascending triangle pattern हमको देखने को मिला राइट and particular काफी अच्छी selling के बाद हमको यह triangle pattern यहां पर 1200 काई strong support level था जो की break हुआ था resistance की तरह काम कर रहा था और finally यह break हो चुका है राइट तो यहां पर short term में हमारा ले सकते हो या फिर री टेस्ट पर इंट्री ले सकते हो दो जगह आपको इंट्री मिलेगे यहां तो immediate आप चाहो तो अभी इंट्री ले सकते हो लेकिन obviously आप में वीडियो अपलोड करूंगा तो market close होने के बाद आप इस वीडियो को देखने वाले हो तो आप आज नहीं त कल इसमें इंट्री ले सकते हो Friday को and simply आप यहां पर देखो समसे important बात क्या last में अगर आप volume देखोगे तो काफी heavy volume के साथ यह breakout हुआ तो definitely sustainable breakout हमाली हो सकता है and low risk के साथ हम काम करेंगे ज्यादा बड़ा risk नहीं लेना है आपको simply अगर आप short term में trade लेना चाहो तो definitely ले सकते ह हो and यहां पर देख सकते हूं मैं आपको एक बार इंट्री पॉइंट आपके साथ discuss कर लेता हूं यहां पर देखो कुछ इस टाइप का triangle pattern हमको बनता हो नजरा है finally यहां पर breakout आ तो दो बार आप प्राइस 1200 के level को rate retest कर सकती क्योंकि strong resistance level था वो break हुआ है तो एक बार री टेस के लिए आती तो आपके लिए और भी beneficial होगा क्योंकि आपका stop loss काफी कम हो जागा फिर आप यहां पर इंट्री ले सकते हो री टेस्ट के आसपास आपके entry point हो जाएगी जो भी री टेस्ट करने के बाद जब price उपर की तरफ move करेगी तो यहां पर आपकी entry होगी stop loss simply आपका ह बात करूँ तो एक target आपका यहां पर यह होना चाहिए 1273 का important resistance level है एंड उसके बाद major target आपका होगा यह वाला राइट 1320 के आसपास 1315 से 20 के आसपास major resistance level है तो यह हमारे 1320 का major resistance level है तो यह हमारे 2-3 target होने वाले है एंड उसके बाद हो सकता हमको थोड़ा selling pressure देखने को मिलेगा definitely क्योंकि obviously major trend आप देखोगे तो एक downward trend ही चल रहा है लेकिन फिलाइट retracement के अंदर काफी एचा 50% retracement भी होता है तो हमारे लिए काफी एचा चोटा सा swing trade बनेगा definitely एंड उसके बाद 1230 का level break हो जाता है तो definitely उसके बाद और भी तेजी हमको इसमें देखने को मिल सकते है I hope की short term में आपको trade समझ में आ चुका होगा काफी simple तरीके से समझ जाने की कोशिश की हो सकता है एक कल या फिर कल थोड़ा momentum हो जाए उसके बाद थोड़ा selling pressure आए या फिर कल ही selling pressure हमको देखने को मिले अगर होके जाती प्राइस तो काफी अच्छा होगा काफी श्यांदा ट्रेड बनेगा I hope कि सारी चीजे क्लियर हो चुकि short term काफी अच्छा ट्रेड है and definitely तेरा सुबीस का लेवल बिलेग होगा तो फिर हम target और भी बढ़ा कर सकते फिर all time की तरफ all time high की तरफ अपनी प्राइस मूग कर सकते है I hope कि सारी चीजे क्लियर हो चुकि वीडियो आपको कैसा लागा कमेंड बॉक्स में जरू बता ऐसे लेटेस लोजिकल ट्रेडिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्काइब करके बेल आइकन को हिट करें तकि एसे स्विंग ट्रेडिंग वीडियो साब से मिस नाओ टाइम पर इन साइच चीजे को देख भाए देखने पाद साइच चीजे को एक्जिक्ट कर पाऊ सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी आच चेस्टों के साथ